आपकी पूरी किताब के अंदर corporate में किसी चैप्टर को अगर सिंपल मानता हूं ना तो वो ये चैप्टर है, internal reconstruction. दो क्लासेस के अंदर बच्चा ये पूरा चैप्टर समझ जाता है, पूरा चैप्टर खुद करने लग जाता है। कंडीशन ये है कि वो ध्यान से देखे इसको, कंडीशन ये रहती है कि इसको ध्यान से देखना होगा। तो बड़ी सीधी सी बात है, हम सबसे पहले तो, और ध्यान से देखने का मतलब क्या है कि आपको क्या समझना है इसका कोर फील्ड। कोर फील्ड का मतलब सर ये है क्या, अगर ये समझ में आ जाए ये है क्या, उसके बाद आपको समझना होगा करना क्या है, चैप्टर खत्म। हुआ ऐसा, इस चैप्टर को बनाने के पीछे लॉजिक क्या था और ये आया क्यों कॉन्सेप्ट। बहुत सारी कंपनी ना आज के टाइम पे देखोगे ना स्टार्टअप, आज के टाइम पे देखोगे ना एक बहुत ही वर्ड चल रहा है स्टार्टअप। सर स्टार्टअप क्या होता है? नए नए बिजनेस करने का एक आइडिया, नए बिजनेस करना चाह रहे हैं, इसको हम स्टार्टअप कह देते हैं। सिंपल सी बात है। अब ये सारा स्टार्टअप जो होता है ना, इसके अंदर एक तरीके से होड़ मची हुई है। कुछ जेन्युइन भी आइडियाज हैं और कुछ कुछ भी आइडियाज हैं, बस उनको अपना बिजनेस करना है, स्टार्टअप करना है। तो ऐसे सिचुएशन में अगर किसी को कोई भी अपना बिजनेस करना है, कुछ भी करना है, तो अगर आपने बिजनेस के अंदर चले गए तो आप जब बिजनेस में जाओगे तो पता है क्या समस्या आएगी, आप ना एक काम तो जरूर कर लोगे, आप ना लोन जरूर ले लोगे। एक लोन ना एक बड़ा ट्रेंडिंग है आज के टाइम पे, लोन का लेना माना जाता है कि हम कुछ कर रहे हैं, बिजनेस के अंदर लोन ले लोगे। लोन के साथ साथ आप उधार में कुछ यानी क्रेडिट पे सामान भी ले लोगे, और वो भी थोड़े बहुत नहीं। गवर्नमेंट ने हालांकि बहुत फ्रीडम दे रखा है कि भैया इतने का लोन दे दो, इजीली दे दो, आप कोई दिक्कत मत करो। आपने लोन ले लिया, और एक चीज सच्चाई है, देखो बहुत सारे स्टार्टअप जो है ना बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं, परफॉर्मेंस कर रहे हैं और बहुत अच्छा वर्क भी कर रहे हैं। लेकिन कुछ स्टार्टअप आप बहुत सारी चीज़ें देखते होगे, एक टीवी पे ऐड भी, ऐड कह रहा हूँ, एक आता है शार्क इंडिया सोनी टीवी पे, शार्क टैंक आता है, हाँ इंडिया में बोल रहा हूँ। <laughs> तो उसके अंदर क्या रहता है, यही बताता है कि मैंने ये बिजनेस स्टार्ट किया, मुझे इतने पैसे चाहिए भाई।
अब वहां पे आप कभी एपिसोड वगैरह को देखना, कुछ ऐसे प्रोडक्ट होंगे क्या कुछ भी, मतलब कोई तुक नहीं लेके आ गए, यानी तुम स्टार्टअप कर लोगे। भैया सीधी सी बात है, जो चीजें जमीन पर है वो चीजें बिकेगी, और जो जमीन पे नहीं है नहीं बिकेगी। तुम फालतू फालतू की बातें करोगे तो नहीं होगा। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि कई चीजें वाकई में अच्छी चीजें लेके आते हैं लेकिन नहीं चल पाता। अब हुआ क्या, एक स्टार्टअप की कहानी बताता हूं मैं आपको। उसने अपना स्टार्टअप किया और स्टार्टअप करा जब, तो मैं पुरानी बैलेंस शीट दिखाता हूं उस स्टार्टअप की कि उसका बिल्डिंग, बिल्डिंग मान लेते हैं 20 लाख रुपए, शेयर कैपिटल मान लेते हैं 2 लाख रुपए, लोन मान लेते हैं 4 लाख रुपए या 14 लाख रुपए, क्रेडिटर मान लेते हैं 6 लाख रुपए, डेटर मान लेते हैं 1 लाख रुपए और स्टॉक मान लेते हैं 1 लाख रुपए। तो देखा जाए तो कितने हो गए, 22 लाख, और इधर भी 22 लाख। एक आपको टेंटेटिव ना एक बैलेंस शीट बना के दिखा रहा हूं मैं, एक बैलेंस शीट बनाया है। ये बैलेंस शीट है, मान लेते हैं एक्स वाई जेड लिमिटेड का, एक्स वाई लिमिटेड का मान लो। इसको बंद कर दो, छोड़ दो, छोड़ दो उसे, छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ दो, हाँ बस रहने दो। तो एक्स वाई लिमिटेड का है, एक्स वाई लिमिटेड के आपके कुछ एसेट्स दिख रहे हैं, कुछ लाइबिलिटी दिख रहे हैं। और मैं बैलेंस शीट में एक और पॉइंट पुट करना चाहता हूं, एक और पॉइंट पुट करना चाहता हूं। एंड एड ऑल्सो भाई मैं चैट वालों का भी जवाब नहीं दूंगा, ठीक है ना। चलिए बैलेंस शीट है। अब एक बैलेंस शीट में ना एक पॉइंट और ऐड कर रहा हूं, 5 लाख। अगर मैं ये लॉस नहीं ऐड कर रहा था, ठीक ठाक दिख रहा था ये, लेकिन जैसे ही मैंने लॉस को ऐड किया और मैं इधर एक और पॉइंट डाल देता हूं बीपी 5 लाख, यानी दोनों सर 27 लाख 27 लाख हो गए बराबर। तो आप बोल सकते हो सर इस बिजनेस के अंदर तो लॉस है, और लॉस होने की वजह से ये बिजनेस का सर्वाइवल थोड़ा सा मुश्किल होता जाएगा। अब जो इस कंपनी के ऑनर हैं, जो कंपनी के फाउंडर हैं, उनकी कोशिश एक ही रहेगी कि भैया इस बिजनेस के लॉस को रिकवर किया जाए। और लॉस को रिकवर करने के लिए और जिम्मेदार पता है कौन है?
मान लो हम सामान को अपने कॉम्पिटिटर को सेम प्राइस पे बेच देते हैं, सेम प्राइस पे बेचने को तैयार हो गए ताकि हम कंपटीशन दे पाए मार्केट में, लेकिन इंटरेस्ट तो आपको देना ही पड़ेगा ना। तो कहीं ना कहीं एक आपके माइंड में ये टेंशन, दूसरा आपके क्रेडिटर आपको परेशान कर रहे हैं मेरा पैसा दो, तीसरा बिल्स पेबल आपको परेशान कर रहा है पैसा दो। तो अगर आपके पास ये तीन टेंशन है ना, तो आपका बिजनेस कभी भी इस लॉस को रिकवर नहीं कर करता, और इनफैक्ट ये तीनों करने नहीं देंगे इस लॉस को रिकवर। तो इसका तरीका क्या है सर, इस लॉस को कैसे कवर किया जाए? अब दो तरीके हैं, इसके ऑनर ने दो तरीके निकाले और दो चीजें इन्होंने कहा। सर दो चीजों का मतलब क्या है? नंबर वन, हम बिजनेस को बंद कर देते हैं, बिजनेस हमने डिसाइड किया क्लोज कर देते हैं। अगर बिजनेस क्लोज करेंगे तो बड़ी सिंपल सी बात है कि हमें सारे एसेट्स को बेचने पड़ेंगे और फिर हमें लाइबिलिटी को क्या करना पड़ेगा। और लाइबिलिटी में भी देखा जाए तो सबसे पहले एक होता है सिक्योर्ड लाइबिलिटी, एक होता है अनसिक्योर्ड लाइबिलिटी। तो सिक्योर्ड लाइबिलिटी को यानी लोन को पहले पेमेंट करना होगा, इसके बाद नंबर दो पे पेमेंट करना पड़ेगा अनसिक्योर्ड, जो कि अनसिक्योर्ड लाइबिलिटी का पार्ट होता है क्रेडिटर बीपी। यानी एक मैं बिजनेस बंद करने की सोचूँगा, लेकिन मैं एसेट्स को जब बेचने के लिए गया तो पता चला कि जो मेरा ये बिल्डिंग 20 लाख रुपए का है, इस पे डिस्प्यूट चल रहा था काफी दिनों से, अभी तक सॉल्व नहीं हुआ, तो ये तो 2 लाख रुपए का जाएगा। जितने डेटर थे उन डेटर ने मना कर दिया पैसे देने से, यहाँ 5000 मिलेगा। ठीक है, स्टॉक जो है वो सारा का सारा डिस्ट्रॉयड हो चुका है, जीरो। यानी मैं अपने सारे एसेट्स को बेचने गया तो मैं बेचने में कामयाब हो पाया सिर्फ कितने का, 2 लाख, लेकिन मेरे पर कर्जा तो भैया 25 लाख का है। ये मान लेते हैं ये ऑनर, ये मैं हूँ ऑनर, मैं पैसे नहीं लेता एक पल को, लेकिन क्या लोन वाले को बोल सकता हूँ कि पैसे नहीं दूँगा? लेकिन जब हम बिजनेस को क्लोज करते हैं और अपने आप को मैंने डिक्लेयर कर दिया इंसॉल्वेंट, अपने आप को डिक्लेयर कर दिया इंसॉल्वेंट, तो ऐसे सिचुएशन में जो पैसा है भैया ले लो और बाकी मेरे से मत मांगना कभी। इंसॉल्वेंट का मतलब ये होता है। तो ऐसे सिचुएशन में जो मेरे पास 2,05,000 है, ये किसमें बटेगा? 3 लोगों में बट जाएगा। एक तो लोन वाले को चला जाएगा, एक क्रेडिटर वाले को चला जाएगा, एक बीपी वाले को चला जाएगा। और कितना कितना बटेगा, इनके रेशियो में बट जाएगा। ऐसा तो नहीं है कि मैं सारा लोन वाले को दे दूँगा, रेशियो में बढ़ जाएगा। ये मान लेते हैं सारा मैंने लोन वालों को दे दिया तो क्रेडिटर को क्या मिला? कुछ नहीं।
बिजनेस बंद कर देते हैं। तो मैंने प्रपोजल दिया, भैया मैं बिजनेस बंद कर रहा हूं। सर बिजनेस क्यों बंद कर रहे हो, ऐसी क्या जरूरत है भाई, लॉस में चल रहा है, मुझे लग ही नहीं रहा कि बिजनेस सर्वाइव कर पाएगा, इतनी टेंशन है, लोन का ब्याज देना है, क्रेडिटर पैसा मांगता है, बिल्स पेबल मांगता है। एक सीए ने एडवाइस किया, आप बिजनेस मत बंद करिए, ये जो बातें बताई ना आपने, इन तीनों को बुलाइए मीटिंग में। तीनों को बुलाए मीटिंग में और चार्टेड अकाउंटेंट ने समझाया कि देखो बिजनेस आज बंद हो सकता है और बंद करने में कोई बड़ी बात भी नहीं है, बस मुझे कुछ ट्रांजैक्शंस एंट्री करनी होगा, लीगल तरीके से हम बंद कर देंगे और आपके हिस्से में इतने पैसे आएंगे। एक और ऑप्शन हम आपको देते हैं, हम बिजनेस को बंद नहीं करेंगे, हम बिजनेस को बंद नहीं करेंगे, मैं इस बिजनेस को चलाऊंगा। इसलिए हम बिजनेस क्यों नहीं चल पा रहा उसके पीछे वजह सुनिए। आपके चौदह लाख देने हैं ना, आप एक काम करिए, आपको मैं दस लाख देने को एग्री हूं, लेकिन अभी नहीं दूंगा। बिजनेस अगर कंटिन्यू रहेगा तो लोन भी कंटिन्यू रहेगा साहब। क्रेडिटर तुम्हारे छह लाख है ना, तुम्हें तीन लाख दे दूंगा। बिल्स पेबल पांच लाख है ना, दो लाख दे दूंगा। और भाई शेयर कैपिटल इतने मालिक बन के क्या करोगे, पचास हजार रुपए लो, बात खत्म करो। बिल्डिंग की वैल्यूएशन दो लाख रुपए, इसका वैल्यूएशन ठीक करेंगे। डेटर है, डेटर को हम कॉल करके समझाएंगे, डेटर भी हमारा रिकवर हो सकता है। यानी हमने इनसे बात करके इनके वैल्यूएशन को कम करवा दिया। अब मैंने बोला भाई लोन वाले बंदे बैंकर, या तो तू आज मेरे से बंद करवा दे बिजनेस और मेरे से ले जा दो लाख पांच हजार छुट्टी, फिर उम्मीद भी नहीं है कि कुछ मिलेगा। अगर तू मुझे एक मौका देता है और अपने लाइबिलिटी को तू कम कर देता है मेरे ऊपर, तो मैं गारंटी लेता हूं कि मैं तुझे दस लाख रुपए, और क्रेडिटर तेरे को तो कुछ मिल ही नहीं रहा था, इससे अच्छा मैं ये तो बोलूं तेरे को तीन दूंगा। बिल्स पेबल तेरे को भी कुछ नहीं मिल रहा था, इससे अच्छा मैं ये तो बोलूं तुझे दो दूंगा। अगर तुम इससे एग्री होते हो तो इससे क्या होगा, हमारा बर्डन कम हो जाएगा और हम एक नई बैलेंस शीट बना लेंगे। सर नई बैलेंस शीट, बिल्कुल एक नई बैलेंस शीट बनके तैयार होगी, एकदम फ्रेश बैलेंस शीट। सर इस फ्रेश बैलेंस शीट में क्या रहेगा कहानी, अब रहेगा इक्विटी शेयर कैपिटल कितने रहेंगे, अब लोन कितना रहेगा, अब क्रेडिटर कितने रहेंगे और अब बीपी कितने रहेंगे, यानी टोटल ये रहेगा लाइबिलिटी हमारे पास। तो दस पंद्रह, सर बिल्डिंग की वैल्यू बीस लाख रुपए, वैल्यूएशन दो लाख रुपए, अलग बात है, हम देखते हैं डिस्प्यूट आगे लड़ेंगे केस और इस बिल्डिंग को हम अपने कब्जे में ले लेंगे। पंद्रह लाख रुपए का ये बिल्डिंग है और मान लेते हैं स्टॉक एंड डेटर वगैरह कितने का, पचास हजार। अब मेरा ये बैलेंस शीट हो गया। अब ये जो बैलेंस शीट और इस बैलेंस शीट में जमीन आसमान का अंतर है। इस बैलेंस शीट को अगर मैं फ्रेश किसी इन्वेस्टर के पास लेके जाऊंगा कि मुझे लोन चाहिए या मुझे मदद चाहिए, पैसे की रिक्वायरमेंट है, मशीन लेना है, तो वो इस बैलेंस शीट को देख के देगा, बोलेगा भाई तुम्हारा डेट लॉस तो है ही नहीं ना एटलीस्ट तुम्हारा तो। और इस बैलेंस शीट को देख के तो बेसिकली मैंने पुराने वाले बैलेंस शीट में से कुछ क्रेडिटर से, कुछ लोन वाले से, कुछ एसेट्स वाले से बात करके उनकी वैल्यू को बदल के और एक नया बैलेंस शीट बना दिया। तो नई चीज को बनाने को बोला, क्या बोला? री का मतलब क्या होता है? कंस्ट्रक्शन का मतलब, तो वर्ड आया रिकंस्ट्रक्शन। और रिकंस्ट्रक्शन हम अप-, आपस में मिलके बात करेंगे। हमारा ऑर्गेनाइजेशन है, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ही बैठ के बात किया जाता है, उसे बोलते हैं इंटरनल है ये। और बाहर वालों से जब बात करते हैं तो उसे बोला जाता है एक्सटर्नल है। आपने पढ़ा होगा ग्यारहवीं क्लास में इंटरनल यूजर, एक्सटर्नल यूजर। तो ये कौन से हैं, ये कौन किन से बात की मैंने? इंटरनल फैक्टर से, तो इसलिए इसका नाम पड़ जाता है इंटरनल। इंटरनली हम अपने बैलेंस शीट को पूरा चेंज करने वाले हैं, जिसमें से कुछ लाइबिलिटी वाले को जितना पहले लाइबिलिटी था उतना ना देके उससे कम देंगे, और जो एसेट्स पहले शो हो रहा था उससे कम शो करेंगे। यह भी पॉसिबल है कि कुछ लाइबिलिटी वाले को ज्यादा दे दें और एसेट्स ज्यादा शो कर दें, दोनों चीजें पॉसिबल है। तो मान लो अब पहले दस का लाइबिलिटी था, अब कितने का मान लिया मैंने? पहले चौदह का था, अब कितने का मान लिया? दस का। तो यहां पे क्या हो गया? चार का फायदा। चार का क्या हो गया? तो जो चार का फायदा हुआ है ना, क्यों हुआ फायदा, किस वजह से हुआ फायदा? तो सर internal reconstruction की वजह से फायदा हुआ। क्यों फायदा हुआ आपका? रिकंस्ट्रक्शन की वजह से। और फायदा बता दो आप मुझे, सिंपल सी बात है, अगर कोई भी प्रॉफिट होता है तो कहां जाता है? क्रेडिट में। आप बाय लॉजिक बताना, आपका लोन क्या हुआ, कम हुआ या ज्यादा हुआ? कम हुआ। लोन होता है लाइबिलिटी, लाइबिलिटी मतलब क्रेडिट, क्रेडिट को कम करने के लिए क्या करा होगा मैंने? और फायदा कहां चला गया? समझ में आ रहा है? कोई बच्चा मुझे बीपी की जर्नल एंट्री करके बताओ जल्दी से, बिल्स पेबल की। अगर आपको यह बात समझ में आ गया ना तो बिल्स पेबल की बता सकता है कोई? बिल्स पेबल की कौन बताएगा? जितने बच्चे लाइव है, इतने सारे बच्चे लाइव है, फटाफट बिल्स पेबल की बताइए। और आप भी बताइए बिल्स पेबल की क्या जर्नल एंट्री करेगा अगर वो रिकंस्ट्रक्शन कर रहा है तो।
Bills payable account debit to, ठीक है ना, bills payable account debit to, समझ में आ रहा है जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं? एक और एंट्री पूछूं, बिल्डिंग मेरा 20 से कितना हो गया, 15 हो गया। बिल्डिंग हमारा 20 से 15 हो गया। बिल्डिंग इज अ एसेट्स, एसेट्स को, एसेट्स क्या होता है, डेबिट, डेबिट को कम करने के लिए क्रेडिट, और यहां पे हो रहा है नुकसान, नुकसान का मतलब, और नुकसान और फायदा जो होता है वो डिनोट रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट करता है। तो अगर फायदा हो रहा था तो रिकंस्ट्रक्शन सर आपने क्रेडिट करवा दिया, और नुकसान हो रहा है तो रिकंस्ट्रक्शन क्या कर दोगे? तो इसका जर्नल एंट्री कोई बता दे मुझे। इसका बिल्डिंग का बताओ, 20 से 15 हुआ, बिल्डिंग का बताओ। Reconstruction account debit to building. इस पूरे चैप्टर के अंदर बस यही है, कोर थीम इस चैप्टर की बात करें यही है। आपको एक बैलेंस शीट देगा और उस बैलेंस शीट में क्या-क्या बदलाव होगा वो किसमें लिख के दे देगा, वो उस बैलेंस शीट में क्या-क्या चेंजेस है क्या करेगा वो लिख करके दे देगा, और उस चेंजेस के हिसाब से आपको जर्नल एंट्री पास करते जाना है, और उसके बाद जर्नल एंट्री के बाद एक बैलेंस शीट भी बनाना है। इसे बोला जाएगा internal reconstruction. इसलिए मैं बोलता हूं कि ये चैप्टर वो बच्चा भी कर सकता है जिसने पहले कोई चैप्टर ना भी किया है, तब भी ये चैप्टर कर सकता है। बड़ा आसान चैप्टर माना जाता है ये, बस आपको फायदा और नुकसान पता होना जरूरी है। कुछ एक टेक्निकल तो हर चैप्टर में होता है सर, तो इसमें इतना भी नहीं है, बहुत छोटा सा टेक्निकल पॉइंट है, वो हम देखेंगे तो करेंगे। तो चैप्टर का नाम थीम internal reconstruction कहा जाता है। ये चैप्टर हमारे एग्जाम में सर 10 का तो कंफर्म है, और मैं मान के चलूं तो 15 का भी कंफर्म ही है, यानी 10 से 15 नंबर का आपका सवाल पूछा जाएगा। सर ये यूनिट नंबर आपका 4 है, यूनिट नंबर 4 का चैप्टर है। आपके पूरे 5 यूनिट होते हैं, तो यूनिट नंबर 4 का पार्ट कंसिडर किया जाता है। उसमें 2 चैप्टर हैं आपके, एक एमेलगमेशन और एक internal reconstruction. मैं पहले आपको internal reconstruction करवा रहा हूं, ठीक है। तो कुछ एक एग्जाम्पल से, एक मैं अपना ही एग्जाम्पल लिख लेता हूं, आप साथ के साथ लिखिएगा और फिर उसका हम सॉल्यूशन करेंगे और क्या-क्या हो सकता है वो सारी चीजें हम देखेंगे। तो चलिए फटाफट आ जाते हैं। मैंने आपको, और अब बताओ ऐसा होने लगा तो आप सोचोगे एक मन में बात आएगी आपके, एक पॉइंट मन में आएगा, सर क्या पॉइंट आएगा, अगर ऐसा होने लगा तो हर कोई ऐसे कर ले, कितना बढ़िया काम है, लोन ले लेते हैं और उससे बात करके ऐसा करवा लेते हैं। तो सर ये internal reconstruction को कोर्ट अप्रूव्ड करता है। कौन अप्रूव्ड करेगा? अगर कोर्ट ने अप्रूवल दिया तभी भैया ऐसे होगा, नहीं तो कोई क्रेडिटर अपने पैसे छोड़ने को राजी नहीं होने वाला। चलिए सर, ये मैं आपके सामने पुराने फॉर्मेट का एक बैलेंस शीट बना रहा हूं ताकि आपको दिक्कत ना हो। Balance sheet, building, debtor, stock, bills receivable, loss, share capital, share capital short form में लिख रहा हूं, लोन, क्रेडिटर तेरह, पांच दो सात, तीन दस, चार चौदह, चौबीस, डिबेंचर चौबीस, आउटस्टैंडिंग रेंट। क्या टोटल मैच हो रहा है? छः चार दस, तीन तेरह, एक चौदह दस। ये आपके सामने बैलेंस शीट है। और सर कोर्ट ने अप्रूवल दे दिया और बैलेंस शीट में क्या-क्या बदलाव हुआ। Number one, equity share reduce by, ये दस रुपए का एक है, reduce by six rupees per share. Number दो, twenty percent loan, twenty percent loan reduced and balance loan paid after 5 year. Two fifth creditor only to be paid. Building valued rupees 3 lakh. Pass necessary journal entry and and prepare reconstruction account. आपके सामने एक क्वेश्चन है, एक बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन रखा है। अब इस सवाल को करने से पहले कुछ बातों का ध्यान देना है। नंबर वन, कई बार आपको इस बैलेंस शीट के अंदर जो आपको एग्जामिनर देगा कुछ ऐसे एसेट्स होंगे जिसे हम फिक्टिशियस एसेट्स कहेंगे। सर फिक्टिशियस एसेट्स का मतलब वो एसेट्स किसी काम का नहीं है। ऐसे एसेट्स को क्वेश्चन में बोले चाहे ना बोले उसे राइट ऑफ कर दिया जाएगा। सर उस एसेट्स को राइट ऑफ करने का मतलब जीरो मान लिया जाएगा। ऐसे कौन-कौन सी चीजें हैं जिसको जीरो मान लिया जाता है? नंबर वन, एसेट नोट। चलिए मैं पहले क्वेश्चन कर देता हूं फिर नोट लिखूंगा। सर क्वेश्चन के हिसाब से देखा जाए, कहता है इक्विटी शेयर को रिड्यूस कर दो छह रुपए पर शेयर से। पहले आपका इक्विटी शेयर दस रुपए का था, तो अगर मैं नंबर ऑफ इक्विटी शेयर निकालूं तो छह लाख रुपए का था पहले और दस रुपए का आप कह रहे हो, तो इसका मतलब पहले थे, अब ये दस के बदले छह हो जाएगा, यानी रिड्यूस बाय छह, यानी अब बचेगा कितने का, चार का। तो ऐसे सिचुएशन में आपका क्या होगा, फायदा। किसका फायदा, कंपनी का फायदा। तो कंपनी क्या एंट्री करेगा, कंपनी एंट्री करने वाला equity share कैपिटल अकाउंट डेबिट। पहले क्या करेगा वो, सारा का सारा इक्विटी डेबिट कर देगा, दैट इज 6 लाख। टू न्यू इक्विटी दिया मैंने, न्यू इक्विटी शेयर, यानी मैंने न्यू इक्विटी शेयर जो दिया है वो 60,000 शेयर होल्डर को सिर्फ 4 रुपए के हिसाब से दूँगा, क्योंकि 6 तो खत्म ही हो जाएगा, दैट इज 2,40,000। बाकी का फायदा हो जाएगा वो चला जाएगा रिकंस्ट्रक्शन में। और एक लाख नहीं, तीन लाख साठ हजार, तीन लाख साठ हजार। सर इसकी जनरल एंट्री क्या करो, मतलब बीइंग क्या लिखोगे सर इसका? Being, being equity share capital reduce by 6 rupees. बस पहली जनरल एंट्री पहले कंफर्म करिए। मैंने पूरे इक्विटी को खत्म करा, 10 वाला था उसको डेबिट करके खत्म कर दिया मैंने, क्योंकि पहले क्रेडिट था, अब डेबिट करके खत्म किया। अब मैंने नई इक्विटी देने का सोचा, अगर आप 6 रुपए से रिड्यूस कर रहे हो तो नई इक्विटी कितने वाले होंगे, 4 रुपए, तो 4 रुपए से नई इक्विटी दे दिया उसको, और बाकी का 6 रुपए जो था हमारा वो हमारा फायदा हो गया, दैट इज हमारा इससे मल्टीप्लाई 6 किया तो ये फायदा हो गया। पहली जनरल एंट्री में कोई दिक्कत, सिंपल अभी करा था। दूसरा कहता है कि 20% लोन रिड्यूस हो जाएगा और बैलेंस को हम बाद में पेमेंट करेंगे। तो भैया अगर 20% लोन को रिड्यूस करोगे, बैलेंस को बाद में पेमेंट करोगे, तो सिर्फ 20% लोन ही तो कम होगा आपका। आपका लोन अमाउंट देखा जाए तो 3 लाख है, और 3 लाख का 20% कितना होगा? तो मैं यहाँ पे लिखूँगा loan account debit, loan account और टू फायदा है, और इसको ना हम एक और नाम से जानते हैं कैपिटल रिडक्शन, या तो रिकंस्ट्रक्शन कह लो या कैपिटल रिडक्शन। आप चैप्टर का थीम समझिए, इसको करा क्यों जा रहा है, ताकि कंपनी का जब ऐसा होगा तो कंपनी की हेल्थ पहले से अच्छी हो जाएगी और कंपनी शायद सर्वाइव करके उन सभी के पैसे लौटा पाए। तो सर इसमें से लोन 3 लाख का 20% यानी सिर्फ कितने का फायदा, being loan reduce by twenty percent. इस वाले में सिर्फ लैंग्वेज है, एग्जामिनर ना लैंग्वेज थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड करेगा। जैसे जैसे मैं बुक के क्वेश्चन पे आऊँगा ना तो लैंग्वेज के ट्वेंटी परसेंट लोन का हमने रिड्यूस कर दिया, उसमें से दस परसेंट को पेड कर दिया, कुछ इस तरीके से बोल सकता है। अभी तो फिलहाल समझ में आ रहा है आपको तो बहुत बढ़िया बात है। आफ्टर फाइव ईयर के बाद तो भैया पांच साल के बाद पेमेंट होगा, जब पेमेंट होगा तब एंट्री कर लेंगे, अभी हमें इसको सोच के क्या फायदा, ठीक है ना। आगे कहता है two fifth creditor only to be paid, जितना भी क्रेडिटर था उसमें सिर्फ दो बटा पांच ही टू बी पेड, मतलब फ्यूचर में पेड करेंगे। तो मतलब भैया सिर्फ दो बटा पांच ही अगर आप फ्यूचर में पेड करोगे तो बाकी नहीं करने वाले आप, तो क्रेडिटर भी घट जाएगा हमारा। सर क्रेडिटर की एंट्री, क्रेडिटर अकाउंट डेबिट, तो सर क्रेडिटर था कितने का, चार लाख का। चार लाख में से अगर मैं टू फिफ्थ पेमेंट करने की बात कर रहा हूं तो मतलब थ्री फिफ्थ नहीं करूंगा, तो टू फिफ्थ पेमेंट की बात कर रहा हूं तो थ्री फिफ्थ का फायदा हो गया। तो कितने हो जाएंगे, पांच आठ दो चालीस, दो चालीस और टू रिकंस्ट्रक्शन। सर इसका being same, being creditor reduce by three fifth, ठीक है। बिल्डिंग वैल्यूड तीन लाख, भैया बिल्डिंग अब तीन लाख का हो चुका है, पहले कितने का बिल्डिंग था चेक करो, पांच लाख का पहले बिल्डिंग था भैया, अब बिल्डिंग तीन लाख रुपए का हो गया, इसका मतलब सर नुकसान हो गया। तो अब एंट्री क्या करेंगे, रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट डेबिट और टू बिल्डिंग। सर अमाउंट क्या आएगा, अमाउंट क्या आएगा बता दो। सर पांच का था, अब बोल रहे हो तीन हो गया है तो नुकसान नुकसान लिखेंगे बीइंग। हालांकि मैं बहुत सारे और पॉइंट लिखना चाह रहा था लेकिन जगह की वजह से नहीं लिखा। मान लो मैं कहता डेटर पे दस परसेंट का प्रोविजन भी करना है तो एंट्री क्या होता, कौन बच्चा बताएगा? डेटर पे दस परसेंट प्रोविजन करना होता तो, या डेटर में से बैड डेट्स हो गए, मान लेते हैं कि मेरा डेटर यहाँ पे दो लाख है, मैंने बोला बीस हजार का बैड डेट्स हो गया, उसकी क्या एंट्री करते हैं?
Reconstruction to debtor, simple सी बात है, डेटर घट जाता और रिकंस्ट्रक्शन डेबिट हो जाता। बी आर अगर मैं बोलूँ चार लाख है और बी आर में भी मैं, या फिर मैं बोलता हूँ स्टॉक जो है मेरा वो तीन लाख है और स्टॉक मेरा अब रह गया दो लाख अस्सी हजार, बीस हजार का नुकसान हो गया है, तो क्या एंट्री करते? फिर से reconstruction account debit to stock. अगर मैं कहता मेरा बी आर मान लेते हैं चार लाख है लेकिन अब बी आर साढ़े चार लाख हो गया, तो क्या एंट्री करते हैं? बी आर बढ़ जाता है तो B R account debit to reconstruction. यानी आपको बड़ी बेसिक बेसिक सी चीजें मैं लिखना चाहता तो लिख सकता था, लेकिन मैंने नहीं लिखा। अब यहाँ पे पूरे में देखोगे ना तो ये इस बैलेंस शीट में ऐसे कोई आलतू फालतू के अगर एसेट्स हुए ना जिसका कोई वैल्यू नहीं है, उसको राइट ऑफ करिए। सर आलतू फालतू में कौन कौन से एसेट्स है जो बिना बोले राइट ऑफ किया जाता है? नोट, उस एसेट्स को राइट ऑफ किया जा सकता है। नंबर वन गुडविल, नंबर दो प्रॉफिट एंड लॉस का लॉस, नंबर तीन प्रीलिमिनरी एक्सपेंस, नंबर चार अंडरराइटर कमीशन, नंबर पांच एडवर्टीजमेंट, सस्पेंस। तो सर ये जितने भी आइटम आपको दिख रहे हैं ना, इन सभी को हम क्या कर देंगे सर? राइट ऑफ कर देंगे। राइट ऑफ का मतलब, और ये सभी मजे की बात आपको देखने को पता कहाँ मिलेगा? एसेट्स में ही मिलेगा। गुडविल आपको पता ही एसेट्स में होता है। साथ के साथ आप याद करो प्रॉफिट एंड लॉस सस्पेंस कभी ट्वेल्थ में देखा होगा पार्टनरशिप के अंदर, वो भी डेबिट में हुआ करता था, और अंडरराइटर कमीशन तो वहां हो नहीं सकता, बाकी ये सब डेबिट में होता है। तो इस सबको पता है क्या करना है। सवाल बोलता है तो ठीक, नहीं तो अपनी मर्जी से इन सभी को जीरो मान लो। सवाल बोलता है तो ठीक, नहीं तो अपनी मर्जी से क्या मान लो? जीरो मान लो। लास्ट में कह सकता है all intangible and fictitious assets should be written off, ये शब्द बोल दिया तो अगर इनमें से कुछ दिख रहा है तो जीरो कर दो, और अगर ये लाइन नहीं बोला तो मैं ढूंढ लूंगा क्या ऐसा कोई बात है इस बैलेंस शीट में, आप बताइए मुझे ढूंढ के। मैंने नहीं बोला कि कोई भी राइट ऑफ करना है, कहीं लाइन नहीं लिखा है, आप बताइए कुछ ऐसा बैलेंस शीट के अंदर लग रहा है कि आपको राइट ऑफ कर देना चाहिए? कोई ऐसा पॉइंट है इनमें से जो कि बैलेंस शीट के अंदर अभी भी पड़ा हुआ है, स्टिल उसके ऊपर एडजस्टमेंट नहीं लगा हो, तो बताइए क्या है इसमें। तो इसके अंदर क्या है सर? लॉस एक ऐसा पॉइंट है जिसके ऊपर कोई एडजस्टमेंट नहीं हुआ और आपने नोट के हिसाब से बोला इनको जीरो करना है, नोट के हिसाब से इसे राइट ऑफ करना है।
तो ऐसे सिचुएशन में क्या हो गया, दो मिनट रुकिए। तो यहाँ पे देखा जाए तो इसको राइट ऑफ करने का मतलब यहाँ से हटा देंगे, डेबिट में से हटा देंगे तो क्या करना पड़ेगा आपको, क्रेडिट और रिकंस्ट्रक्शन को डेबिट। तो जर्नल एंट्री क्या होगा फटाफट बताइए, जर्नल एंट्री क्या होगा, रिकंस्ट्रक्शन टू लॉस। कितने रुपए लिखे पूरे, being profit and loss written off. मैंने थोड़ा रफली लिख दिया, यहाँ तक किसी बच्चे को डाउट? सवाल बिल्कुल ऐसा ही होगा और पंद्रह नंबर का सवाल होगा आपका, दस नंबर का सवाल होगा। इसके अंदर दो पार्ट और एड ऑन हो जाएगा, या तो रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट बनाने को बोला जाएगा या फिर बोला जाएगा नई बैलेंस शीट बना के दिखाइए। तो मैं नई बैलेंस शीट पे तो नहीं, अभी पहले रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट में बना के दिखाऊँगा। सर रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट कैसे बनेगा, छोटा सा पॉइंट है। और ये भी सोचोगे सर इसमें ऐड भी किया तो क्या किया, यहाँ पे रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट बना लेते हैं, यहाँ पे रिकंस्ट्रक्शन बना लेते हैं। और रिकंस्ट्रक्शन में बोलूं एक बात, रिकंस्ट्रक्शन जो रिवैल्यूएशन होता है ना उसका एक बड़ा रूप है। रिवैल्यूएशन में क्या होता था, जो नुकसान हुआ इधर और जो फायदा हुआ, सेम कहानी यहाँ भी है, बस वहाँ पे रिवैल्यूएशन होता था और यहाँ उसी को रिकंस्ट्रक्शन दे दिया गया समझाने के लिए, बाकी दोनों चीजें अलग अलग है। अब हम कैसे करेंगे, पहली एंट्री में रिकंस्ट्रक्शन है, फायदा है ना पहली में, तो बाय साइड में आ जाएँगे, बाय में हमें फायदा पहुँचा इक्विटी शेयर कैपिटल से। सर कितने का फायदा पहुँचा, समझ में आया? दूसरे एंट्री में भी क्या है, हमें फायदा है, तो किधर जाएगा, बाय में। तो री किसकी वजह से हुआ, कितने रुपए का, तीसरी एंट्री में क्या है? फायदा। किसकी वजह से? कितने रुपए का? चौथी एंट्री में क्या है? लॉस। तो लॉस डेबिट में किसकी वजह से? पांचवी एंट्री में एसेट्स था उसे खत्म करा, लॉस को राइट ऑफ करा, तो ये भी इधर ही आ जाएगा टू। अब यहां पे जब आप टोटलिंग करने जाओगे ना तो बैलेंसिंग फिगर निकलेगा, या तो इधर निकलेगा या फिर अब आप देखो तो किस साइड बैलेंस शीट निकल रहा है, बाय साइड निकल रहा है। मैं एक काम करता हूं, थोड़ा सा ना चेंजेस करना चाहता हूं, मैं टू साइड बैलेंस निकालने चाहता हूं मैं, और चेंजेस क्या करें इसमें, बहुत लिटिल चेंजेस, नौ और चार, ठीक है, काम बन गया मेरा। हाँ एक कर दिया मैंने, बस मैं चेंज करके यहाँ दिखाना चाहता हूँ। तो सर लॉस कितना हो गया, अब अब बताओ किधर आ रहा है डिफरेंस, टू साइड में। अब जब टोटल करेंगे तो तीन लाख साठ हजार दो चालीस कितने हो गए, छह लाख छह साठ, और सर छह लाख साठ हजार, अब इधर आएगा फायदा। अब जो हमने किया है ना, ये वो काम किया है जो कि बिजनेस का रूटीन नेचर का नहीं है, कभी-कभी होता है। तो जब कोई चीज रूटीन नेचर का नहीं होता, कभी-कभी होता है, तो ऐसे प्रॉफिट को प्रॉफिट एंड लॉस में नहीं भेजा जाता। सिंपल सी बात है, इतना पैसा कमाया और इतना का नुकसान हो गया, यही कहानी है ना। अगर हम सिंपल सी बात करें तो बीच में नेट में तो कमाई हो रही है ना, तो उस प्रॉफिट को भेज दिया जाएगा कैपिटल रिजर्व में। कितने रुपए सर? छह साठ में से तीन लाख माइनस करोगे तो तीन लाख। और सर इसकी भी जर्नल एंट्री करनी पड़ेगी, लास्ट जो बैलेंसिंग फिगर निकला है ना, इसकी जर्नल एंट्री आपको करनी पड़ेगी। अगर रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट ना भी बनाने को बोला जाए तब भी इसकी जर्नल एंट्री करनी पड़ती है आपको। तो एक जर्नल एंट्री लास्ट वाली कर देंगे, क्या एंट्री होगा, फायदा हुआ तो reconstruction account debit to capital reserve. जैसे हम शेयर फोरफीचर को कैपिटल रिजर्व में भेजा करते थे, सेम वही कहानी।
सर अगर अकाउंट नहीं बनाते तो ये तो पता ही नहीं चलता, पता चल जाता, सारे क्रेडिट वाले को जोड़ लेते, डेबिट वाले को जोड़ के बैलेंसिंग फिगर निकाल लेते हैं। तो ये बन गया हमारा रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट, ये बन गया सर हमारा रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट। बताइए इसमें कोई डाउट? बैलेंस शीट नहीं बनानी हो तो मैं अभी बैलेंस शीट पे भी आऊंगा, लेकिन मैं नई वाले तरीके से शेड्यूल थ्री वाला बैलेंस शीट नहीं बनाने वाला, पुराने वाले तरीके से ही बना के दिखा दूंगा मैं आपको। यहां तक किसी को डाउट नहीं? अब बैलेंस शीट बनाए। अगर यहां तक किसी को डाउट है तो बता दो, नहीं तो बस पांच मिनट लगना है बैलेंस शीट, और आज की क्लास लंबी भी मैं नहीं लेने वाला। सर लॉस तो क्रेडिट और प्रॉफिट को डेबिट कर देंगे, ओके क्लियर है सभी बच्चों को यहां तक? सर एग्जाम में नरेशन लिखना कंपलसरी है, बिल्कुल नरेशन लिखना पड़ेगा आपको एग्जाम में। देखो दस नंबर का सवाल आता है और दस पॉइंट आ जाते हैं, पांच पॉइंट जो भी आ जाते हैं फटाफट हो जाता है। मैं तो सबसे फेवरेट क्वेश्चन मानता हूँ, बच्चा जब एग्जाम देने जाता है corporate में तो पहले ये वाला चैप्टर ढूंढता है, जल्दी से निपटा ले, एक पक्का तो कर ले, कम से कम हो जाए। अब बैलेंस शीट बनाते हैं, चलो बैलेंस शीट बनाने में पुरानी बैलेंस शीट बना देते हैं, या मैं एक काम करता हूं, चलो बना ही देते हैं, क्या बस चले जाना भी, कहाँ जाना है आपको? ठीक है जाइए। चलिए सर, न्यू बैलेंस शीट का मतलब ये बिल्कुल भी ना समझे कि नई तरीके वाले बना रहे हैं, पुराने वाले को रिकंस्ट्रक्शन करके कर रहे हैं। इस साइड लाइबिलिटी, इस साइड अमाउंट, इस साइड मैं सारी चीजें लिख लेता हूं, इक्विटी शेयर कैपिटल, इसके बाद लोन था, फिर क्या था, फिर और फिर इधर बिल्डिंग, फिर डेटर था, फिर स्टॉक, फिर बिल्स रिसीवेबल, लॉस तो खत्म ही हो गया। अब देखो एक एक करके, पहले बिल्डिंग पांच का था, अब नई बैलेंस शीट बनाने जा रहे हैं तो बताओ बिल्डिंग कितने का लिखें, क्योंकि बिल्डिंग में हमारा नुकसान भी हुआ है। कहाँ गया ये रहा दो का, तो बिल्डिंग कितने का लिखेंगे? तो बड़ी सीधी सी बात है सर, बिल्डिंग लिखेंगे हम तीन का। चलिए साहब, अब डेटर पहले कितने का था? दो का। क्या डेटर में कोई बदलाव हुआ? नहीं हुआ, तो स्टिल डेटर कितने का रहेगा? आ जाइए। स्टॉक पहले तीन का था, क्या स्टॉक में बदलाव हुआ? नहीं हुआ, एज इट इज तीन का। बीआर था तेरह का, कोई बदलाव हुआ? नहीं हुआ सर, अभी भी तेरह का। प्रॉफिट एंड लॉस एक लाख का, क्या अब ये तो रहा ही नहीं, तो नई वाली बैलेंस शीट में भी प्रॉफिट एंड लॉस नहीं आएगा। अब लाइबिलिटी में आ जाते हैं। शेयर कैपिटल छह का था, लेकिन नए वाला शेयर कैपिटल कितना हो गया? दो चालीस। सर लोन तीन का था, लेकिन अब लोन साठ हजार से घट गया है, तो ये भी कितना हो जाएगा? सर क्रेडिटर हमारा था चार लाख का, लेकिन क्रेडिटर भी दो चालीस से घट गया है, तो कितना हो जाएगा? सर बीपी मेरा नहीं है, अच्छा डिबेंचर है, बीपी गलत लिख दिया इधर है। सर डिबेंचर कितने का था? दस का, कोई फर्क नहीं, और इस पे भी कोई फर्क नहीं, दोनों साइड मैच करके देखिए कितने हो रहे हैं। तीन दो पांच तीन आठ, और ये भी, और नहीं इक्कीस नहीं होगा, इसके अंदर एक पॉइंट रह गया। कैपिटल रिजर्व कितने का? तीन साठ का, तो तीन साठ का ये आ जाएगा, अब हो जाएगा इक्कीस। चेक करें, समझे बात? क्या समझ में आई बात आपको? पुराने वाला बैलेंस शीट कहीं नहीं बनेगा, सिर्फ आपको अंडरस्टैंडिंग करने के लिए मैं बना रहा हूं, फिर बाकी मैं नए पे ही लेके आऊंगा शेड्यूल थ्री वाले पे। कोई दिक्कत?